नमस्कार, आप सबका स्वागत है जी हमारे इस चैनल Harmonium Guru में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे स्केल्स के ऊपर। जो काफ़ी जो भाई हैं उनको स्केल्स की अभी तक समझ नहीं है। तो आज मैं आपको सा रे गा मा पा धा नी सा का इंग्लिश स्केल बताऊंगा। इंग्लिश में स्केल कैसे होते हैं और अगर इंग्लिश में जो स्केल होते हैं अगर हम उन अगर हमें उनको हारमोनियम के ऊपर जानना तो हम कैसे जानेंगे, ठीक है। तो मैं आपको बहुत ही आसान तरीके में आपको बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी, अगर वो इंग्लिश में सा रे गा मा पा धा नी सा है या फिर हमारे भारतीय संगीत में सा रे गा मा पा धा नी सा, आप उसको कैसे याद रख सकते हैं, ठीक है। आज मैं आपको ये जो स्केल बताऊंगा होते क्या हैं, ठीक है। तो पूरा इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। देखिए सबसे पहली बात मैं आपको पेपर के माध्यम से बताऊंगा। तो देखिए टोटल हमारे जो संगीत में, भारतीय संगीत में कुल बारह स्केल होते हैं। कितने स्केल होते हैं? टोटल बारह स्केल होते हैं हमारे भारतीय संगीत में। तो आप एक साइड पे लिख लेते हैं बारह स्केल हैं, ठीक है। अभी देखते हैं कि स्केल बनते कैसे हैं। अभी हम सा रे गा मा पा धा नी सा, इस सा से लेकर इस सा तक अगर हम जाते हैं तो ये एक पूरा स्केल बन जाता है, ठीक है। सा से शुरू किया और आखिरले सा तक गए तो इसको हम क्या कहते हैं? स्केल कहते हैं, ठीक है। इसको स्केल बोलते हैं, ठीक है। स्केल का मतलब पता चल गया आपको। अगर हम सा किसी भी बटन से, अगर मान के चलिए अगर मैं इस बटन से शुरू करता हूँ सा रे गा मा पा धा नी सा, तो ये एक स्केल हुआ। पर स्केल कौन सा बना? ये वाला स्केल, ठीक है। इसी प्रकार अगर मैं यहाँ से सा रे गा मा पा धा नी से करता हूँ सा रे गा मा पा धा नी सा, तो ये वाला एक स्केल बन गया। यानी कि एक स्केल में कुल सात स्वर होते हैं, ठीक है। एक स्केल में सात स्वर होते हैं, ठीक है। और टोटल स्केल कितने होते हैं? हमारे कुल बारह स्केल होते हैं, ठीक है। अभी जान लेते हैं कि बारह स्केल होते कौन से कौन से, ठीक है। पहले हम देखते हैं हिंदी स्टाइल में, हमारे इंडियन स्टाइल में कैसे हम जानेंगे कि बारह स्केल कौन से कौन से होते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले आप लिखिए सा, कोमल रे, शुद्ध रे, कोमल गा, शुद्ध गा, मा, तीव्र मा, फिर पा, कोमल धा, शुद्ध धा, कोमल नी, शुद्ध नी। तो अभी आप इसको गिनो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, ये कुल बारह स्वर बनेंगे।
तो ये बारह स्वर ही हमारे बारह स्केल भी है, ठीक है। अब देखिए सा, रे रे, गा, यानी कि शुद्ध और कोमल, सारे जो स्वर हैं हमारे कुल बारह स्वर हैं, जिसमें एक तीव्र माँ भी है, चार कोमल भी है और बाकी सात शुद्ध है, तो टोटल बारह स्वर हैं और बारह ही हमारे स्केल हैं। अभी इसको हारमोनियम के ऊपर देखते हैं, ठीक है। तो देखिए अभी ये हमारा सा है, ठीक है। तो सा के बाद कोमल रे आया, ठीक है। फिर कोमल रे के बाद आप देख सकते हैं ऊपर आपको मैं दिखा देता हूँ, मैं आपको इस पेपर को फोल्ड कर देता हूँ, आपको पता चल जाएगा। देखिए अब देखिए मैंने इसको फोल्ड करके आपके ऊपर रख दिया स्क्रीन पे। देखिए पहले नंबर पे सा, दूसरे नंबर पे कोमल रे, तीसरे नंबर पे शुद्ध रे, चौथे नंबर पे कोमल गा, पाँचवें नंबर पे शुद्ध गा, फिर छठे नंबर पे माँ, सातवें नंबर पे तीव्र माँ, आठवें नंबर पे पा, फिर नौवें नंबर पे कोमल धा, दसवें नंबर पे शुद्ध धा, ग्यारहवें नंबर पे कोमल नी, बारहवें नंबर पे शुद्ध नी। तो ये हमारे टोटल बारह स्वर हो गए। तो अभी देखिए सा ये भी एक स्केल है और ये वाला भी स्केल है, ये वाला भी स्केल है, ये भी सा, ये सारे स्केल है। कोई भी बटन है, अगर हम इससे सारे गामा पादा नी सा बजाते तो ये स्केल है, अगर हम यहाँ से बजा रहे हैं सारे गामा पादा तो ये भी एक स्केल है, यहाँ से बजा रहे हैं तो यहाँ से भी टोटल बारह स्केल होते हैं, ठीक है। तो ये तो होगी बारह स्केल की बात। अभी हम देखते हैं कि इन्हीं स्केल को इंग्लिश में क्या कहते हैं, जो अंग्रेज लोग हैं वेस्टर्न नोटेशन में उसको क्या बोलते हैं, ठीक है। अभी उसको देखते हैं। तो देखिए जो सा होता है, अंग्रेज लोग इसको सी बोलते हैं, सी स्केल, ठीक है। और जो रे होता है हमारा कोमल रे, इसको सी शार्प बोलते हैं, सी शार्प, ठीक है। फिर जो हमारा शुद्ध रे होता है इसको लोग, अंग्रेज लोग डी बोलते हैं वेस्टर्न स्टाइल के हिसाब से, ठीक है। सा को बोलते हैं सी और रे, रे को बोलते हैं सी शार्प और डी को बोलते हैं, और रे को बोलते हैं डी, शुद्ध रे को बोलते हैं डी स्केल, ठीक है। फिर इसी प्रकार हमारा जो कोमल गा है इसको बोलते हैं डी शार्प, शुद्ध गा को बोलते हैं ई स्केल, ठीक है। और फिर हमारा जो आ, शुद्ध मा है इसको बोलते हैं एफ स्केल, ठीक है। फिर जो हमारा तीव्र मा आता है उसको हम बोलते हैं एफ शार्प, ठीक है। उसके बाद फिर हमारा जो पा स्वर आता है उसको हम बोलते हैं जी स्केल। फिर जो हमारा कोमल धा होता है उसको बोलते हैं जी शार्प, ठीक है। इसी प्रकार हमारा जो शुद्ध धा आता है उसको बोलते हैं ए स्केल, ठीक है। फिर उसके बाद जो हमारा अगला स्केल आता है वो होता है कोमल नी, उसको हम बोलते हैं ए शार्प, ठीक है, फिर हम आता है शुद्ध नी तो उसको हम बोलते हैं बी स्केल। तो देखिए कुल बारह स्केल, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह। अंग्रेज सा को सी बोलते हैं और कोमल रे को सी शार्प बोलते हैं, शुद्ध रे को डी बोलते हैं और जी को डी शार्प बोलते हैं, ई को जी गा को ई बोलते हैं, मा को एफ़ बोलते हैं, तीव्र मा को एफ़ शार्प बोलते हैं, पा को जी बोलते हैं, धा को जी शार्प बोलते हैं, तो शुद्ध धा को ए बोलते हैं, कोमल नी को ए शार्प बोलते हैं और शुद्ध नी को बी बोलते हैं। ठीक है, तो ये है अंग्रेजी भाषा में हमारे सारे गामा पाधानी सा। ठीक है, अभी हमें मेरे को मान के चलो अंग्रेजी वाले की हमारा जो सारे गामा पाधानी सात शुद्ध स्वर है, सारे गामा पाधानी, अभी मेरे को अंग्रेजी स्टाइल में बजाना हो तो मैं कैसे करूँगा? तो देखिए पहले लिखूंगा सा रे गा मा पा धा नी सा। ठीक है, अभी क्या करूँगा, देखिए सा पे सा किसको कहते हैं, सी को कहते हैं, शुद्ध रे को किसको कहते हैं, डी कहते हैं। ठीक है, फिर हमें शुद्ध गा किसे कहते हैं, ई को कहते हैं, फिर माँ को क्या कहते हैं, एफ कहते हैं, पा को क्या कहते हैं, जी कहते हैं, तो फिर देखिए शुद्ध धा को क्या कहते हैं, ए कहते हैं। ठीक है, शुद्ध नी को क्या कहते हैं, बी कहते हैं, फिर अगले तार सप्तक का सा है तो इसको सी ही कहेंगे। ठीक है, तो देखिए सारे गाँव क्या था, कैसे बनेगा, C D E F G A B C. तो ये हमारा अंग्रेज के अंग्रेजी भाषा के हिसाब से वेस्टर्न नोटेशन के हिसाब से सा रे गा मा पा धा नी सा। ठीक है, तो इसको ऐसे बोलेंगे। अभी इसको देखते हैं हम हारमोनियम के ऊपर, अभी अपने हारमोनियम के ऊपर देखते हैं कि ये कैसे बनेगा। ठीक है, तो देखिए सबसे पहली बात, ये जो हमारा अंग्रेज़ों का जो सिस्टम स्टार्ट होता है वो होता है यहाँ से शुरू, बट हमारे जो भारतीय लोग शुरू करते हैं वो करते हैं पहले काले से शुरू। ठीक है, तो ये स्केल अंग्रेज़ लोग इस स्वर को जिसे हम मंद्र सप्तक का नी बोलते हैं, शुद्ध नी बोलते हैं, वो उसको सा मानते हैं और हम इसको सा मानते हैं, वो हमसे एक स्टेप नीचे चलते हैं, यानी कि एक स्टेप एडवांस है। ठीक है, क्योंकि आप देखोगे तो हारमोनियम हमारा पहले सफ़ेद से ही शुरू होता है, तो उनके हिसाब से वो यहीं से शुरू करते हैं, और पर हम जो देखते हैं मोस्टली जो लोग हैं वो हम हमारे जो लोग हैं वो यहाँ से शुरू करते हैं। ठीक है, तो अभी देखा जाए सारे गामा पादा निसा बजाना हो मेरे को सी डी एफ, तो देखिए C D E F G A B C, देखा जाए सा रे गा मा पा धा नी सा, बच गया ना। तो देखिए अभी देखिए सी, सी के बाद ये सी शार्प हो गया, फिर D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B, फिर सी। ठीक है, तो ये अंग्रेजी में वेस्टर्न नोटेशन के हिसाब से हम सारे गामा पादा निसा को C D E F G A B, तो ये आपको याद करने पड़ेंगे। ठीक है, तो मैंने आपको लिख दिया है, सा को सी बोलेंगे, अगर रिकॉमर है उसको सी शार्प बोलेंगे। अगर अभी देखो मेरे को इस स्केल से कोमल मतलब कि सारे गामा, यानी कि आप मान के चलिए भैरव बजाना तो देखिए ऐसे सा, रे, गा, ठीक है, मा, पा, धा, ठीक है, नी, सा, इस प्रकार बजेगा। तो इस प्रकार आप खुद से इसको ढूँढने की कोशिश करें और खुद से अपने आप ये वेस्टर्न नोटेशन को समझें कि अंग्रेज़ों ने जो वेस्टर्न नोटेशन बनाई वो सा को क्या बोलते हैं, कोमल रे को क्या बोलते हैं। तो आप ये आपको दिख रहा है पेपर माध्यम से आप समझ सकते हैं अच्छे से। आप इसको खुद से घरे, घर पे प्रयास करें, ठीक है। अगर कोई दिक्कत आए तो कमेंट करें, अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करें। तो इसको प्रयास करें, ये आपको प्रयास करने से ये चीज़ आएगी, ठीक है। तो धन्यवाद, शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में।